Hello friends, this is Gautam Pandey coming up with the next round of बस 5 मिनट। तो आज के बस 5 मिनट में हम बात करेंगे black carbon aerosol से रिलेटेड इंपॉर्टेंट बातों को और साथ ही साथ समझेंगे why the Tibetan glacier melting due to it। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जरा देखते हैं आखिर black carbon aerosol न्यूज में क्यों है। देखिए, Recently एक रिसर्च में कहा गया है कि तिब्बत प्लेटू से सटे जो साउथ एशियन रीजन है वहाँ पर वर्ल्ड का सबसे ज़्यादा carbon एमिशन होता है। और इसी स्टडी में ये भी कहा गया है कि black carbon aerosol के कारण जो टिबेटन प्लेटू है उसके ग्लेशियर को डायरेक्टली अफेक्ट कर रहे हैं ये black carbon aerosol. तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये हो जाता है समझना आखिर black carbon aerosol होते क्या हैं and why are Tibetan glacier melting due to it। इसके कारण जो तिब्बत का ग्लेशियर है वो क्यों पिघल रहा है, इन सारी बातों को समझना। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जरा समझते हैं कि आखिर black carbon aerosol होते क्या हैं। बहुत ही लेमन टर्म में समझेंगे कि black carbon aerosol होते क्या हैं। देखिए, जब हम कभी किसी फॉसिल फ्यूल को बर्न करते हैं, लाइक कोल की अगर हम बात करते हैं या नेचुरल गैस हो गया या पेट्रोलियम हो गया, तो जनरली क्या होता है हम एनर्जी के लिए इन्हें बर्न करते हैं। जस्ट लाइक एनर्जी के लिए हम जो बायोमास होते हैं उन्हें भी बर्न करते हैं। तो जब इन्हें हम बर्न करते हैं तो ऐसी सिचुएशन में जब इनका इनकम्प्लीट कंबस्चन होता है, मीन्स जब इनका अधूरा दहन होता है, तो ऐसी सिचुएशन में ये black carbon aerosol क्रिएट हो जाते हैं। जिनमें सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या होती है, इनकी अगर विशेषता की बात करें तो इनमें स्ट्रॉन्ग लाइट को ऑब्जर्व करने की क्षमता होती है। मीन्स ये लाइट को जो ऑब्जर्प्शन होता है वो करते हैं। ये इनकी मेन कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, विशेषता होती है। या डिटेल में नहीं जाते हैं इनके विषय में कि black carbon aerosol और क्या डिटेल में, क्योंकि पूरी लंबी क्लास हो जाएगी। ये तो हमने समझ लिया कि black carbon aerosol क्या होता है। अब जरा हम समझते हैं कि why are Tibetan glacier melting due to it। इसके कारण तिब्बत का ग्लेशियर है वो क्यों पिघल रहा है उसको भी जरा समझते हैं। देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, जैसा कि ऑलरेडी रिसर्च में कहा गया है कि जो साउथ एशियन रीजन है वहाँ पर वर्ल्ड का सबसे ज़्यादा carbon एमिशन हो रहा है। ऐसे में ये जो black carbon aerosol है ये ग्लेशियर पर क्या करते हैं, डिपॉजिट होकर उसके जो एल्बिडो होते हैं, एल्बिडो ऑलरेडी हमने पढ़ा है साइंस में, एल्बिडो क्या होता है, उसकी जो रिफ्लेक्शन पावर होती है उसे बढ़ा देता है। तो एल्बिडो का के कारण क्या होता है, यहाँ पर उसके जो एल्बिडो की क्षमता होती है उसे कम कर देते हैं। क्या होगा कि जस्ट इमेज पर ऐसा समझिए कि यहाँ पर मान लीजिए कि carbon मेल्ट हो जाए, carbon यहाँ पर अगर डिपॉजिट हो जाए, तो ऐसी सिचुएशन में क्या होगा, यहाँ पर इसकी एल्बिडो पावर कम हो जाएगी। जब एल्बिडो पावर कम हो जाएगी तो ऐसी सिचुएशन में यहाँ पर सनलाइट का ऑब्जर्वेशन ज़्यादा होगा, मीन्स मेल्टिंग पावर है वो ज़्यादा बढ़ जाएगी, मीन्स एस्केलेरेट हो जाएगी, क्योंकि वहाँ पर क्या होगा, एल्बिडो होगा ही नहीं। तो सिमिलर कंडीशन क्या देखने को मिल रहा है हमें तिब्बतन प्लेटू रीजन में देखने को मिल रहा है। यहाँ पर क्या हो रहा है, ये जो carbon aerosol है वहाँ पर जाकर डिपॉजिट हो रहा है, जिसके कारण वहाँ पर एल्बिडो कम हो रहा है, जिसके कारण वहाँ पर मेल्टिंग ज़्यादा देखने को मिल रही है। ये तो बात हो गई, और ज़रा डिटेल में समझते हैं। देखिए, अगर चाइनीज एकेडमी ऑफ साइंसेज के अकॉर्डिंग बात करें तो South Asian black carbon aerosol के कारण इनका कहना है कि मिडिल एंड अपर एटमॉस्फेयर में जो हीटअप हो रहा है उसके कारण भी तिब्बतियन ग्लेशियर पिघल रहे हैं, ये भी एक कारण बताया गया है। और साथ ही साथ ये भी कहा गया है रिसर्च में कि ये जो black carbon aerosol हैं उनके कारण तिब्बतियन प्लेटू एरिया में खास करके जो स्नोफॉल वगैरह होते हैं उसमें रिडक्शन देखने को मिला है। अगर अकॉर्डिंग टू डेटा की बात करते हैं तो 2007 से 2016 के बीच में जो डेटा दिया गया है इसमें कहा गया है कि यहाँ पर 11% का रिडक्शन देखने को मिला है स्नोफॉल में। मीन्स आप समझिए कि जो मास ग्लेशियर हैं उनके एवरेज में रिडक्शन देखने को मिला है, लॉस देखने को मिला है। और इसका सबसे बड़ा कारण जो बताया गया है कि जो मानसून है, मानसून के कारण क्या हो रहा है कि जो तिब्बतियन एरिया है, खास करके सदर्न तिब्बत एरिया है, वहाँ पर प्रिसिपिटेशन का मात्रा कम हो रही है। मीन्स वर्षा वगैरह स्नोफॉल वगैरह बहुत ही कम मात्रा में हो रहे हैं, जिसके कारण यहाँ पर एक तरफ क्या हो रहा है, स्नोफॉल का डिपोजिशन नहीं हो रहा है, अदर हैंड क्या हो रहा है कि स्नोफॉल की मेल्टिंग ज़्यादा हो रही है। तो ये ही पूरा का पूरा एक कारण है। तब आप आसानी से समझ सकते हैं कि black carbon aerosol होते क्या हैं and why are Tibetan glacier melting due to it. तो होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। Thanks for watching.